गुड इवनिंग दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल AMU CLASSES के TGT PGT कला टेस्ट सीरीज के आज के इस वीडियो में। मित्रों, कल के वीडियो में आपने बहुत सारे जो है प्यारे प्यारे कमेंट्स दिए, इसके लिए आप सभी का धन्यवाद। और आपने हमारे द्वारा पूछे गए प्रश्नों का उत्तर भी बहुत अच्छा दिया, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में दिया, इसके लिए भी आप सभी का धन्यवाद। तो चलिए मित्रों, आज के पहला प्रश्न शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले ये बता दें कि ये डेली क्लास रात आठ बजे चलती है, क्योंकि एक कमेंट्स पे हमारे कल का ये सवाल था कि सर क्लास कब चलती है, तो डेली रात आठ बजे चलती है आपके अपने चैनल पे, ठीक है। और वीडियो पूरा देखता देखे करिएगा, क्योंकि वीडियो पूरा देखेंगे तभी आपको अच्छे अच्छे प्रश्नों के मिलने मिलते रहेंगे बीच बीच में जो कुछ भी प्रश्न होंगे, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न का जो आपके सामने है, और देखते हैं क्या कह रहा है हमारा पहला प्रश्न आज का। प्रश्न का कहना है, मुगलकालीन चित्रों के चौड़े किनारे पर किसका चित्रण किया गया है? यानी मुगल काल के समय में चित्रों के जो चौड़े किनारे पर, यानी जो चित्र बनाए जाते थे तो किनारे जो चौड़े होते थे, जैसे इस तरह के कुछ होते थे चौड़े किनारे, ठीक है, तो उस चौड़े किनारे पर चित्रण किया गया कौन सी चीज़ का, ठीक है, ये पूछ रहा है। फूल पत्तियों का किया गया, पशु पक्षियों का, पेड़ पौधों का, या इनमें से किसी का नहीं। तो पहला प्रश्न हमारा यही है, और उम्मीद करता हूँ कि पहले प्रश्न का उत्तर अच्छे और सही उत्तरों के साथ ड्राफ्ट करते हुए आप आगे करेंगे, आगाज करेंगे इस वीडियो के प्रश्नों की सीरीज में। और हमारे पहले प्रश्न का जो उत्तर होगा मित्रों, वो हो जाएगा ए, फूल पत्तियों का। तो मुगलकालीन चित्रों में जो चौड़े किनारे होते थे वहाँ पे चित्रण किया जाता था फूल और पत्तियों का। आगे बढ़ेंगे, दूसरा प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या दो क्या कह रहा है। दूसरे प्रश्न का कहना है मित्रों, अलवर राज्य के अलावा और किन क्षेत्रों में इसका प्रभाव दिखाई देता है? यानी अलवर राज्य के अलावा और किस क्षेत्र में प्रभाव दिखाई देता है, यानी अलवर राज्य के अलावा और कौन सा राज्य है जिसमें जो है प्रभाव दिखाई देता है, ठीक है, कला के प्रति, मतलब यहाँ पे आशय है यहाँ से जयपुर और भरतपुर, जयपुर और जोधपुर, जयपुर और बीकानेर, या जयपुर और कोटा, ठीक है।
ये है हमारा दूसरा प्रश्न, और दूसरे प्रश्न का जो हमारा सही जवाब होगा वो हो जाएगा जयपुर और भरतपुर। क्या होगा? जयपुर और भरतपुर। अगला प्रश्न है तीसरा, देखिएगा तीन नंबर प्रश्न मित्रों कह रहा है, जयपुर शैली में किन रंगों का की अधिकता है? जयपुर शैली में रंगों की अधिकता है, लेकिन कौन से रंगों की? सबसे ज़्यादा लाल रंगों की अधिकता है, नीला रंगों की अधिकता है, पीला रंग की अधिकता है या हरा रंग की अधिकता है? तो जो जयपुर शैली है उसमें इन चारों में से किस रंग की अधिकता है, ये हमारा तीसरा प्रश्न है। तो फटाफट ड्रॉप करिए उत्तर और टेस्ट सीरीज में अपने टेस्ट को आज भी टेस्ट करिए कि कितना है सही, और प्रश्नों की सीरीज कैसी लगती है ये कमेंट्स बॉक्स में बताइए। जो नए हैं चैनल पे सब्सक्राइब करें, लेकिन बेल आइकन घंटी का निशान जरूर दबा लें ताकि आगे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जो नहीं जानते हैं उन्हें भी उनका हेल्प मिलना चाहिए। ठीक है, तो तीसरे प्रश्न का सही जवाब जो होगा मित्रों हो जाएगा डी, हरा। जयपुर शैली में जिन रंगों की अधिकता रही है वो रंग रहा है हरा रंग। ठीक है, आगे बढ़ेंगे चौथे प्रश्न की तरफ, और यही प्रश्न हम आपसे कल पूछे थे जिसका बहुत सारा अच्छा खासा उत्तर आप लोगों ने दिया। इसके लिए AMU CLASSES का धन्यवाद कि आप लोगों ने इतने अच्छे प्रश्नों के इतने अच्छे उत्तर दिए। तो प्रश्न था मित्रों कल का जो हमने कि सेविंग ब्लेड से चित्रकारी के लिए मशहूर कौन कलाकार जाने जाते हैं। ठीक है, सेविंग ब्लेड आपने देखा ही होगा, जो सेविंग करते हैं लोग, उस सेविंग ब्लेड से कैनवास पर चित्रकारी के लिए मशहूर हैं वो चित्रकार। यही हमने पूछा था कि वो चित्रकार कौन है, मोहन शर्मा, भवानी चरण, डॉक्टर मोना सरदार डूडी या गोपी गजवानी। तो बड़ा ही नया करंट और वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न था ये, और इसको हमेशा याद रखिएगा क्योंकि इस तरह के प्रश्न आपके बहुत आने की पूरी संभावनाएं हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर था सी, डॉक्टर मोना सरदार डूडी, जो कि बीकानेर के हैं। ठीक है, तो राइट आंसर होगा सी। आगे बढ़ते हैं, पांचवें प्रश्न की तरफ चलते हैं। पांचवा प्रश्न देखिएगा क्या कह रहा है। प्रश्न संख्या पाँच, कहना है मालवा शैली को प्रोत्साहन किस राजा के द्वारा मिला? जो मालवा शैली है उसको प्रोत्साहन मिला, लेकिन एक राजा के द्वारा मिला। उस राजा का नाम जानना चाहता है ये प्रश्न, उस राजा का नाम पूछ रहा है ये प्रश्न जिससे मालवा शैली को प्रोत्साहन मिला। राजा राय सुरजन सिंह, राजा विजय सिंह, राजा नसरुद्दीन शाह या राजा जसवंत सिंह। तो प्रोत्साहन जो कि मालवा शैली को मिला एक राजा के द्वारा, उसी राजा का नाम हमको जानना है इस प्रश्न में कि क्या है उस राजा का नाम। तो मित्रों, उस राजा का नाम है राजा नसरुद्दीन शाह। क्या नाम है? राजा नसरुद्दीन शाह। पांचवे का राइट आंसर सी। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, छह नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर छह देखिएगा क्या कह रहा है। छह नंबर प्रश्न, प्रश्न का कहना है लाल चितेरा नामक चित्रकार किस शैली से संबंधित है? लाल चितेरा नामक चित्रकार शैली से एक संबंधित रखता है, लेकिन किस शैली से, ये पूछ रहा है। मेवाड़ शैली से, मारवाड़ शैली से, किशनगढ़ शैली से या जयपुर शैली से। ठीक है, तो मित्रों कला के बेहतरीन प्रश्नों की सीरीज आप तक AMU CLASSES पहुंचाता है और यही उम्मीद करता है कि आप पूरे वीडियो के साथ इन प्रश्नों के मज़े लीजिए, इन प्रश्नों को ध्यान से देखिए, पढ़िए और अपने जहन में, अपने दिमाग में बैठा के रखिए, दोहरा के रखिए, ताकि जो है आगे जो भी भर्ती आए कला से संबंधित, चाहे वो किसी भी राज्य से हो, अगर आप एलिजिबल हैं और भर रहे हैं तो आप जो है उसमें एक बेहतरीन स्कोर के साथ कामयाबी हासिल करें, यही हमारी मनोकामना है। और उम्मीद करता हूं कि आप इस तरह की तैयारियां आप रख रहे हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा मित्रों डी, जयपुर शैली। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हम आपके लिए थोड़ा मेहनत करते हैं, आपको थोड़ा सा बस मेहनत ही करना है कि अपने वीडियो को पूरा देख के अच्छे से पढ़ना है और समझना है। सातवां प्रश्न कह रहा है 2019 में व्यक्तिगत प्रभाव नामक इंस्टॉलेशन किस कलाकार ने बनाया? देखिएगा इसमें ई शब्द छूट गया, इंस्टॉलेशन। 2019 में व्यक्तिगत प्रभाव इसी नाम से इंस्टॉलेशन एक कलाकार ने बनाया था। उस कलाकार का नाम क्या? नालिनी मालिनी है, रघुवंश प्रजापति है, अलका रघुवंशी है या सुदर्शन सेठी है। ठीक है, तो समय साल था 2019, नाम है व्यक्तिगत प्रभाव नामक इंस्टॉलेशन। पूछ रहा है किस कलाकार के द्वारा ये इंस्टॉलेशन बनाया गया। यही हमारा सातवां प्रश्न है और इस सातवें प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा डी, सुदर्शन शेट्टी। किसने? सुदर्शन शेट्टी ने। ठीक है ना, आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, आठ नंबर। आठवें नंबर का पूछना है मित्रों, the city is for sale किस कलाकार की कृति है? The city is for sale, ठीक है, ये एक कलाकार की कृति है। तो उस कलाकार का नाम क्या है? गुरुचरण सिंह नाम है उस कलाकार का, विमान सुंदरम, परमानंद या Ghulam Mohammad Sheikh. The city is for sale ये कलाकार द्वारा बनाई गई कृति है और उस कलाकार का नाम हमसे यह आठवां सवाल पूछ रहा है। तो टेलीग्राम भी है जहां आप छः बजे आपको प्रश्नों की सीरीज मिलती है, जो कि हमेशा मैं दे देता हूं, आज भी दे चुका हूं। तो जितने लोग अभी तक नहीं जुड़े हैं वहां जुड़ सकते हैं। वीडियो प्लेलिस्ट में बहुत सारे और पड़े हुए हैं, तो कॉर्नर पे यहाँ पे तीन बिंदु दिखाई दे रहा होगा, जब आप प्ले चला रहे होंगे, वीडियो देख रहे होंगे, तो वहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे तो वीडियो के पूरे नीचे के लिस्ट खुलेंगे और उसमें आप देख लेंगे, और भी सारे प्लेलिस्ट में वीडियो वो भी आप देख लेंगे। तो सुविधाएं हर तरफ से हैं, बस आपको देखना है, उसका लाभ उठाना है और अपने जीवन को एक खूबसूरत मोड़ की तरफ ले जाना है एज ए टीचर के रूप में। और उम्मीद करता हूं कि आप ये सभी तैयारियां बरकरार रखते हैं बखूबी। तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, गुलाम मोहम्मद शेख की कृति है। ठीक है, अब हम बढ़ेंगे नौ नंबर प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या नौ देखिएगा। नौ नंबर प्रश्न कह रहा है कि लखनऊ के डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पार्क के वास्तुकार कौन है? यानी लखनऊ में जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पार्क है, लगभग लगभग बहुत सारे लोगों ने देखा होगा, घुमा भी है। अब उसके वास्तुकार कौन है, किसका श्रेय जाता है वास्तुकार का लखनऊ के डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पार्क का? के जी सुब्रमण्यम का, नेकचंद सैनी, राम सुतार, सतीश गुजराल। ठीक है, तो जितने भी इतने बेहतरीन बेहतरीन चीज़ों को आप जहाँ भी देखते हैं, इन सभी का हमारे किसी न किसी ने वास्तुकार कलाकारों का रोल रहा है और वही चीज़ आपसे कला में पूछा जाता है। और उसी में से एक प्रश्न ये भी है कि लखनऊ के जो भीमराव अंबेडकर पार्क बनाया गया है उसके वास्तुकार के रूप में हम किसे जानते हैं? तो मित्रों वो हम जानते हैं सतीश गुजराल के। किसने? सतीश गुजराल ने वो उसका वास्तुकारी किया, उसके डिजाइन दिया लखनऊ के भीमराव अंबेडकर पार्क। ठीक है, और आपने देखा ही होगा अगर गए होंगे लखनऊ तो कि कितने खूबसूरत है वो पार्क और लोग वहाँ घूमते हैं। दस नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। प्रश्न संख्या दस का कहना है कि चौखंडी स्तूप की खोज किसने किया? चौखंडी स्तूप और उसकी खोज करने वाले क्या डॉक्टर लिटनर हैं, कर्नल मैकजी हैं, पीसी मानक या कनिंघम। चौखंडी स्तूप, ठीक है, नाम से ही पता चल रहा है चौखंडी, ठीक है। वैसे हमेशा देखने में बहुत स्तूप तो बिल्कुल इस तरह से दिखाई देते हैं अर्धगोलाकार, लेकिन यहाँ पूछ रहा है चौखंडी ना कि अर्धगोलाकार, ठीक है। तो चौखंडी स्तूप की खोज कर्ता के रूप में जिसे हम जानते हैं वो है कनिंघम। कौन है? कनिंघम है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ग्यारह नंबर प्रश्न को देखिए। प्रश्न संख्या ग्यारह पूछ रहा है ग्यारहवां प्रश्न मित्रों, नीलिमा शेख किस कलाकार से प्रभावित थी? ये भी एक कलाकार थी, लेकिन ये एक कलाकार से प्रभावित थी। वो कौन कलाकार था? अमृता शेरगिल से प्रभावित थी वो, देवयानी कृष्ण से, सोनाली देवी या अर्पणा कौर। अब प्रभावित से यहाँ आशय ये है कि उनके कार्यशैली से, उनके कला के टेक्निक से, स्टाइल से प्रभावित थी, ठीक है। ये यहाँ कहने का मतलब है कि ये भी एक कलाकार थी, लेकिन इन्होंने जो है किसी को अपना जो है वो माना था, जैसे कि आपने एग्जाम्पल के तौर पे देखा होगा कि एकलव्य जो था उसने जो है अर्जुन के जो गुरु थे द्रोणा थे, उनको अपना गुरु मान के ही मूर्ति बना के जो है उन्होंने उससे धनुर्विद्या उन्होंने सीखा, ठीक है। लेकिन उसने मन में मान लिया, उन्होंने मना कर दिया था सिखाने के लिए, लेकिन खुद उसने उनको अपना प्रभाव मान के, अपना मान के कि हाँ ये हमारे गुरु हैं, जो है उससे प्रभावित होके उसने सीखना शुरू किया। तो उसी तरह का प्रश्न ये भी है कि नीलिमा शेख भी एक कलाकार से प्रभावित थी, प्रभावित से आशय मतलब उनके टेक्निक कला स्टाइल से प्रभावित थी।
ये पूछना चाहता है। और वो कलाकार थे मित्रों देवयानी कृष्ण। कौन थे? देवयानी कृष्ण। अगला प्रश्न है बारह नंबर प्रश्न देखिएगा कह रहा है, प्रश्न संख्या बारह पूछना है प्रश्न का, काला घोड़ा महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाता है? काला घोड़ा महोत्सव ये आयोजित किया जाता है लेकिन कहाँ? ठीक है, उत्तर प्रदेश में, दिल्ली में, मुंबई में या पश्चिम बंगाल में। अभी कुछ महीनों पहले हाल ही में ये महोत्सव आयोजित किया गया था और उसी स्थान का, जगह का, पैलेस का नाम पूछ रहा है जहां ये महोत्सव आयोजित किया गया था, काला घोड़ा महोत्सव। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि आपके टेस्ट सीरीज में बेहतरीन परफॉर्मेंस के साथ आप अभी तक के प्रश्नों को उत्तर देते हुए आए होंगे और आगे भी जो प्रश्न आएंगे उसको देते रहेंगे और जो प्रश्न हम पूछेंगे आज आखिरी में उसका भी उत्तर आप बहुत सारे संख्या में देंगे। तो बारह नंबर प्रश्न का राइट आंसर मित्र हो जाएगा सी, मुंबई। काला घोड़ा महोत्सव जो है आयोजित किया जाता है मुंबई में। ठीक है, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तेरह। तेरह प्रश्न का कहना है, खाकी चित्र श्रृंखला किस कलाकार से संबंधित है? जो खाकी चित्र श्रृंखला है वो संबंधित है एक कलाकार से। उस कलाकार का नाम आपको बताना है कि क्या उनका नाम निकोलस रोरिक है, जय अप्पा स्वामी है, के जी सुब्रमण्यम है या कृष्णा खन्ना है। जो खाकी चित्र श्रृंखला है वो किस कलाकार से रिलेशन रखता है, संबंध रखता है, ताल्लुक रखता है। तीनों शब्द का मतलब एक ही हुआ और इस प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा सी, के जी सुब्रमण्यम। किससे? के जी सुब्रमण्यम से। अब बढ़ेंगे हम चौदह नंबर प्रश्न की तरफ। चौदह नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। प्रश्न संख्या चौदह का कहना है, अननोन ग्रुप की स्थापना किसने किया? अननोन ग्रुप इसके स्थापना कौन से कलाकार ने किया है? इसमें से अर्पणा कौर ने, भारती, परमजीत सिंह, अर्पिता सिंह। तो इनमें से वो कौन से कलाकार हैं जिसने एक ग्रुप की स्थापना की और उसका नाम रखा अननोन अननोन ग्रुप। ठीक है, अननोन।
तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा मित्रों डी, अर्पिता सिंह ने। किसने? अर्पिता सिंह ने। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न संख्या पंद्रह के रूप में। प्रश्न कह रहा है, धरती नामक चित्र श्रृंखला किस कलाकार ने बनाया? धरती इस नाम से एक चित्र श्रृंखला बनाई गई और किस कलाकार के द्वारा बनाई गई, ये हमारा सवाल है। सतीश गुजराल के द्वारा, ध्रुव मिस्त्री के द्वारा, अर्पणा कौर के द्वारा, अमरनाथ सहगल के द्वारा। ठीक है, धरती नाम से, नामक मतलब नाम से, धरती नाम से चित्र श्रृंखला बनाई गई इनमें से एक कलाकार के द्वारा और उस कलाकार का नाम पूछ रहा है। आप कमेंट्स बॉक्स में उत्तर दीजिए। उसके अलावा भी अगर कला से संबंधित कोई डाउट है आपको तो बेहिचक कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके पूछिए। आपको आपके हर प्रश्नों का उत्तर देने की पूरी पूरी कोशिश AMU CLASSES की टीम करती है और सटीक उत्तर आपको दिया जाएगा। ठीक है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सी, अर्पणा कौर। क्या होगा? अर्पणा कौर। सोलह नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। प्रश्न संख्या सोलह देखिएगा क्या कह रहा है। सोलह नंबर प्रश्न का कहना मित्रों, राम मंदिर के वास्तुकार सोमपुरा किस राज्य से संबंध रखते हैं? यानी इस समय जो राम मंदिर बन रहा है अयोध्या में, उसके वास्तुकार हैं सोमपुरा, लेकिन वो कहाँ के रहने वाले हैं, किस राज्य से संबंध रखते हैं, मतलब कहाँ के रहने वाले हैं? उत्तर प्रदेश के, महाराष्ट्र, अहमदाबाद या हैदराबाद। ठीक है, तो एक तरह से कह लीजिए कि बहुत बड़ी जिम्मेदारी उनको दी गई है वास्तुकार सोमपुरा जी को, वो भी राम मंदिर की, जिसके बारे में कुछ प्रश्नों को मैंने पिछले कई किसी वीडियो में जो है कई सारी चीज़ें राम मंदिर पे मैंने आपसे जो है पूछा भी है और उसमें यह भी बताया था कि वास्तुकार कौन है, ये भी प्रश्न डाला है, लेकिन वो कहाँ के रहने वाले थे ये प्रश्न नहीं था, इसलिए आज इस प्रश्न को मैंने मेंशन कर दिया और इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सी, अहमदाबाद। ठीक है, सोमपुरा जी जो है वो अहमदाबाद के रहने वाले हैं। सत्रह नंबर प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या सत्रह क्या कह रहा है। प्रश्न का कहना है, मुगल काल की महिला चित्रकार रुकैया बानो किसके काल में चित्रकारी की? यानी मुगल काल की जो महिला चित्रकार थी उनका नाम था रुकैया बानो, लेकिन कौन से मुगल काल के शासक थे जिनके समय में उन्होंने चित्रकारी की है रुकैया बानो ने?
मुगल काल की महिला चित्रकार तो थी रुकैया बानो, ये तो प्रश्न कह रहा है, लेकिन मुगल काल कई मुगलों का शासन था। अब किसके मुगल काल में रही हैं? जहांगीर के समय में वो रही चित्रकारी में, अकबर के समय में रही, शाहजहां के, या देखिएगा अकबर दो बार हो गया है, यहाँ आपका हो जाएगा जहांगीर, बाबर, बाबर, ठीक है। ऑप्शन ध्यान नहीं दिया गया, दो बार टाइप हो गया है। तो कह रहा है कि रुकैया बानो एक महिला कलाकार के रूप में मुगल काल में पहचानी जाती थी, चित्रकारी करती थी, लेकिन वो मुगल काल किसका था जिसके समय में रुकैया बानो थी? जहांगीर, अकबर, शाहजहां या बाबर के? ठीक है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा मित्रों ए, जहांगीर के समय में। किसके समय में? जहांगीर के समय में। तो या ये याद रखिएगा, कभी-कभी प्रश्न पूछ लेगा कि जहांगीर के समय में महिला चित्रकार के रूप में इनमें से जानी जाती हैं, तो याद रखिएगा रुकैया बानो। ठीक है, अठारह नंबर प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या अठारह क्या कहना चाहता है। अठारह नंबर प्रश्न का कहना है किस कलाकार को भाई साहब के नाम से जाना जा, से जानते हैं? भाई साहब इस नाम से जानते हैं, यानी कि आपको मैंने बताया था एक बार कि अवनिंद्र बाबू को अवनी बाबू, नंदलाल बसु को मास्टर मोशाय, इसी तरह से मतलब कई कलाकारों का एक अलग-अलग शॉर्ट नाम की तरह से पुकारा जाता था। उसी तरह से इसमें से एक कलाकार हैं जिनको भाई साहब के नाम से जानते हैं, यानी उस कलाकार को भाई साहब के नाम से ही पुकारते थे। क्या वो कृपाल सिंह शेखावत हैं, देवकी नंदन शर्मा, अमरनाथ सहगल या मोहन शर्मा? तो दो एग्जाम्पल मैंने आपको दिया, एक अवनी बाबू और एक मास्टर मुसाय यानी नंदलाल बसु को कहा जाता था। तो उसी तरह से इसमें से एक कलाकार को भाई साहब के नाम से कॉल किया जाता था, पुकारा जाता था, जाना जाता था, कहा जाता था। ये प्रश्न है हमारा अठारह और इस प्रश्न का राइट आंसर है देवकी नंदन शर्मा। इनको भाई साहब के नाम से इस कलाकार को जानते थे लोग। ठीक है, अब हम चलेंगे अठारह नंबर प्रश्न की तरफ। अठारह नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, सॉरी उन्नीस नंबर है, अठारह हो चुका है। ठीक है मित्रों, उन्नीस नंबर, उन्नीस नंबर प्रश्न क्या कहना है, विवान सुंदरम के इंस्टॉलेशन वीडियो कौन से वाद से प्रभावित हैं? जो कलाकार विवान सुंदरम हैं उनका इंस्टॉलेशन वीडियो एक वाद से प्रभावित है। वो कौन सा वाद है जिससे प्रभावित है उनका इंस्टॉलेशन वीडियो? अभिव्यंजनवाद से, प्रभाववाद, दादावाद या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो कलाकारों का प्रभाव, इस तरह के प्रश्न कल के वीडियो में मैंने डाला था और उसको केयरफुली जितने लोगों ने अभी तक नहीं देखा है, जो आज वीडियो देख रहे हैं और नहीं देखा है, उसको देख लीजिएगा कि किस कलाकार का किस बात पे प्रभाव रहा है ज़्यादा या किस बात के चित्र उन्होंने बनाए हैं। इस तरह के कल के मैंने प्रश्न अच्छे खासे डाले हैं और वो पढ़ लीजिएगा, क्योंकि उसमें से भी कुछ ना कुछ प्रश्न जो है आपको आगे भर्तियों में मिलेंगे, फंसनेंगे तो आपको पछतावा नहीं होगा। तो इंस्टॉलेशन वीडियो कौन से बात से प्रभावित है विवान सुंदरम का, ये हमारा आज का प्रश्न है उन्नीस नंबर, और इसका राइट आंसर है दादावाद। अगर दादावाद ऑप्शन ना हो तो एक और इसमें आएगा अति यथार्थवाद। क्या होगा? अति यथार्थवाद। याद रखिएगा, दादावाद या अति यथार्थवाद से प्रभावित है। तो दो चीज़ें हैं, अगर दोनों एक ही पास है तो ठीक है, दोनों में से कोई एक है, अगर दादावाद नहीं है अति यथार्थवाद वहाँ कहीं है तो ये भी सही है, इस पे लगा दीजिएगा अति यथार्थवाद। ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा। अब आइए प्रश्न संख्या बीस को देखते हैं। बीस नंबर प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, कहना है प्रश्न का, द वेस्टर्न स्काई नामक चित्र किसने बनाया? चित्र का नाम है द वेस्टर्न स्काई, ये एक चित्र है, बनाया गया किसके द्वारा? शोभा के द्वारा, यानी शोभा सिंह, अर्पिता सिंह, अर्पणा कौर, अंजलि इला मेनन। ठीक है, तो बीस नंबर प्रश्न बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है और इसके बाद आपका प्रश्न होगा, उसका आंसर आपको देना है। तो सबसे पहले पहले इसका उत्तर दीजिए, फिर उस प्रश्न का जिक्र करेंगे। द वेस्टर्न स्काई नामक चित्र किसने बनाया, ये आपका बीसवां प्रश्न है और इसी प्रश्न के साथ आप अपने टेस्ट को पूरे तरीके से टेस्ट करेंगे कि आज के प्रश्न में कितना आप सही गए हैं। ठीक है, तो हमारे इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बी अर्पिता सिंह। तो वेस्टर्न स्काई नामक चित्र किसने बनाया? अर्पिता सिंह ने। और अब हमारा सवाल है, और सवाल हमारा देखिए क्या कह रहा है, छोटा कर लीजिए थोड़ा सा। यह है हमारा सवाल। आपका सवाल 21 नंबर के रूप में आपके स्क्रीन पे। सवाल का कहना है, डेजर्ट सीरीज इनमें से किस कलाकार ने बनाई? सीरीज का नाम है डेजर्ट सीरीज और आपसे पूछ रहा है कलाकार का नाम कि किस कलाकार ने डेजर्ट सीरीज बनाई। मोहन शर्मा ने बनाई, कृपाल सिंह शेखावत ने बनाई, देवकी नंदन शर्मा ने या भूरी सिंह शेखावत ने। ठीक है, तो ये है आपका इक्कीस नंबर प्रश्न और इसी प्रश्न का उत्तर ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में कमेंट्स बॉक्स में ड्राप करना है कि किसने इस सीरीज को बनाया, किसको श्रेय दिया जाता है इस सीरीज को बनाने का।
उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की ये वीडियो पूरी पसंद आई होगी। तो अगर पसंद आई है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा मित्रों, शेयर करिए, क्योंकि शेयर करने से बाकी लोग भी जुड़ेंगे आपकी तरह, वो भी कुछ ना कुछ नया सीखेंगे, कुछ नया देंगे, उनको पता होगा तो। और कमेंट्स प्यारे प्यारे करते रहिए। डेली रात आठ बजे ये प्रश्न डाले जाते हैं, यानी आठ बजे ये वीडियो चलते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के लिए दीजिए इजाज़त, कल फिर मिलते हैं इसी समय इसी टाइम लेकर कुछ और बेहतरीन प्रश्नों की बेहतरीन सीरीज। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार, गुड नाइट।